प्रत्याशी प्रत्याशी और उनके समर्थ तक जनता के बीच जाते दिखाए दिये और जनता के बीच जाकर अपनी प्रात्य मिक्ताएं भी बताने का काम किया समाजबादी पार्टी गडबंदन से सम्मल लोकसवा प्रत्याशी जिया और रहमान बर्क की टीम के सदस्यों द्वारा गाओं गाओं जाकर समाजबादी पार्टी की नीतियों को बताए गया कहा गया कि हमें अपने मत का प्रयोग आवश्यक रूप से करना है हमें अच्छी सरकार चुननी है अच्छा नेता चुनना है और मतदान के दिवस बर चड़कर मतदान प्रक्रिया में भाग लेना है यूस अपन एतरी नाग भारती भी गाओं गाओं जा रही है और पार्टी की नीतियों को बताने का काम कर रही है गाओं गाओं गली गली और जंगल में किसानों से उनके द्वारा बारता की जा रही है और इन दिनों गेहों का कटाई का कार चल रहा है जहातर लोग अपने क केतों में काम कर रहे हैं तो ऐसे में पार्टी के कारकरता इद भटो पर जा रहे हैं कियों के केतों में जा रहे हैं और किसान से चाहिए कर रहे हैं उनके पास भी जा रहे हैं और लगातार मत का प्रयोग करने की अपील कर रहे हैं तीसे चरण का प्रतदान शांदी पूर्ण और बेहतर तरीके से संपन हो इस बिंदू को लेकर बायत नवाचन आयोग के दिशान इरदेशन में सभी कारियों को किया जा रहा है। मददान इस तल पर मददाताओं के लिए पानी आदी की विवस्ता की जा रही है। मददान के दिवस में किसी प्रकार की परिशानी का सामना किसी को ना करना पड़े। मदाताओं को रिजाने का लगातार प्रयास जा रही है। मदाता भी अपने अपने बसंदीदा प्रत्याशी को वोट डालने के लिए आतुर दिखाई दे रहे हैं। कुल मिलाकर तीसे चरण के लिए चनाव प्रचार समाप तो चुका है और अब साथ मई का इंतजार किया जा रहा है। साथ मई को सुवा वोट डालने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी और देर शाम तक ये प्रक्रिया जारी रहेगी। संबल लोकसवर शेत्र में बेहतर मददान हो इस बिंदू को लेकर जिला प्रिशाशन लगातार प्रयास कर रहा है। मददाताओं से 100% मददान करने की अपील की जा रही है राजनैतिक पार्टियों के कारकरता वोट करने की अपील कर रहे हैं। महीं समास सेवी संस्थाएं भी मतदान में जादा से जादा अपनी बुमिका को अधा करने की अपील कर रही है। कुल मिलाकर तीसरे चरण का मतदान अच्छी तरीके से संपन हो और सफल हो। इस बिन्दू को लेकर भारत निर्वाचन आयोग बहतर काम करता इखाई दे रहा है। टीन महीने का चुनाब तो फिर्धानी का नहीं होता, वो तो पूरे देश का चुनाब लड़ने जा रही है। तो ऐसे करके कि अपना बोट गड़े में डालका ऐसी समाज को और मैं यह जरूर कहूंगी असी में ना पढ़के। अपने बच्चों के बारे में सोचिए। बाबा साब नहीं आएगा कि तुमारे हगों के लिए फिर से कोई लड़ेगा, क्योंकि आज के टाइम में इतना कोई भी यह नहीं है कि सब थोड़ा कहीं नहीं अपने स्वार्थ में होते हैं, कोई बुलपूर समाज की इमानदारी से काम नहीं करता है, थोड़ा अपना स् जब हम स्वास्त होंगे तभी हम देश की सेवा कर पाएंगे, जम सेवा ही सेवा करते रहेंगे, अपने गाउं महुले के टोटल बोट जहां तक हो सक है, वहां तक कोसिस करो कि साइकल पर बोट जाए, बोट गड़े में ना पड़े, हमारा बोट खराब ना हो, क्योंकि इस आपील करना चाहूंगे, बोट जादस जादस साइकल को दीजिये, हमारे मानने अकलेस भाया के हाथ मदूद की दिये, समाज को बढ़ाईए, देश के हित के ही बढ़े,